भूखर मजबूरी पर भारी आस्था भूखर मजबूरी को मात देती आस्था भक्ति की शक्ति का एक शांदार उधारण है चेरिया देवी पत्रातु प्रखन के लबगा पंचायत स्थित्य मुरकटी ग्राम के चेरिया देवी भक्ति और आस्था के आगे अपनी भूखर मजबूरी दोनों को मात देकर भक्ति की शक्ति का बहतरीन उधारन पेश करती है दरसल चेरिया देवी जिनके पती भक्ति औराओ का देहांत कई वर्सों पहले हो गया था और उनके उपर उनके परिवार और दो बच्चों की जिम्मेवारी भी आ गई थी ऐसी स्थिती में दैनिक मजबूरी कर अपने और अपने बच्चों का भरन पोशन करने वाली चेरिया देवी कहती है कि वह सरना देवी की उपासक है और वो कुछ मन्नत मांग रखी है जिसके एवज में पिशली बार उन्होंने क्यावन दिनों तक बिना अन ग्रहन किये सिर्फ पानी और एक समय फलहार करके अपनी सरना देवी की उपासना की वही इस बार तो भक्ती की सारी हदों को पार करते हुए 21 दिन तक बिना फल और बिना कोई अन ग्रहन किये सिर्फ दो टाइम पानी पी कर सरना देवी की उपासना करती है उनका मानना है कि मेरी मननत पूरी हो जाईगी फिर सरना देवी हमारे घर आएंगी उसके बाद मैं इस ब्रत को तोड़ दूँगी बिना अन और फल खाए 21 दिनों तक को उपास उस पर न धूप और न बरसाद की परवाह किये बगएर दिहारी मजदूरी एक रिज़ा के रूप में करना दिन भर शारिरिक रूप से मेहनत करना फिर भी अपनी सरना देवी के उपर टूट बिश्वास कि हमारे भारत की संस्कृती और देवी देवताओं के उपर विश्वास का बहतरी इन उधारन है बला कैसे कोई बिना भोजन के उपवास रखकर दिहारी मजदूर के रूप में काम कर सकता है निश्चत तोर पर उपर वाले के उपर टूट बिश्वास की सकती के बल पर ही यह सब मुंकिन हो सकता है सलाम है ऐसी महिलाओं को जो अपने जीवन में इतना कस्ट उठा कर भी अपने अराध्य पर इतना भरूसा करती है गोर तलब है कि जिन बच्चों के लिए इन्होंने इतना कस्ट उठाया उन में से बेटी की तो इन्होंने शादे कर दी मगर अपने नीची कारूनों से यह अपने बेटे और वहुक के साथ नहीं रह पाती है हर दिन मज़ूरी कर अपना भरन पोशन या स्वहम करती है बिना किसी पर आश्रित हुए अपने काम और अराध्य पर पूर्ण भरूसा करते हुए पतरातु से जकिशन पाठक की रिपोर्ट अगला साल कर ले रहे हैं अगला साल कर ले रहे हैं अगला साल पुकर ने फाल खायर है लकिनी करने कुछ रोन है इसकी दिन पानी शीक के रहो और जहिया पुर्टो तहिए आपन घर में सेवा कुजा कर भो और जहिया हमर घर में संडा उढ़ना कर ना माय आए जाता हो तहिए बुराने तब हो अपने तुग आए जाता है अजया अजया